Hello everyone, Welcome to my YouTube channel, AHLPAN कैसे हैं आप लोग? So, इस वीडियो में आप लोग को IGNU के लेटेट एक छोटा सा information देने वाला हूँ, जो आप सभी लोग के लिए बहुत ज़्यादा important है. चाहे वो Bachelor's degree case students हो, चाहे Master degree case students हो, चाहे डिपलोमा के हो या certificate program के हो. IGNU ने जुन 2019 examination में examination fees बरहाने का फैसला किया है, जहाँ अब IGNU में आप लोग को exam देने के लिए ज्यादा fee payment करना पड़ेगा. इसकी information आप लोग को IGNU की official website पे नहीं मिलेगी, IGNU की official website पे आप लोग जाओगे, तो यहाँ पर fix increment का कोई भी notice नहीं दिया गया है. लेकिन जब IGNU का जो दिल्ली का regional center है, उसके जब official website पे जाओगे, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर exam and results section में आप लोग देख सकते हो, revision of term and examination fee, इसके उपर आप लोग क्लिक करोगे, तो यह notice आप लोग के screen के उपर नजर आ जाएगा. इसका link पर ने description में दे दिया, description का link को follow करके आप लोग यह notice पर सकते हो, यहाँ पर यह चीज़ साफ साफ लिखा हुआ है, कि examination जो fees है, उसको revise करके, पहले जो 120 रुपीज लगता था आप लोग का fees, वो अब 150 रुपीज लएगा, यानि कि अगर कोई students 10 examination एक साथ दे रहा है तो जो पहले उनको 1200 रुपीज लगता था, वो अब 1500 रुपीज लएगा, और यह examination fees जो अभी revise किया गया है, वो जून 2019 examination में लागू होने जा रहा है, जून 2019 examination में आपको 150 रुपीज ही payment करना होगा पर subject, और उसके बास से अब यही लागू हो जाएगा, जो पहले का 120 था, उसको हटा दिया गया है, इससे पहले जून 2016 में इसको लागू किया गया था, यानि कि पहले आप लोगों को याद होगा, दिसमद 2015 तक 60 रुपीज पर examination लगता था, उसके बास से जून 2016 में 120 रुपीज कर दिया गया, और अब उसको बरहा के 150 रुपीज कर दिया गया, और यह सभी रीजन के लिए है, ऐसा नहीं किसी दिली रीजनल सेंटर का अफिसल वेबसाइट पर अपडेट को है, तो सीपूसी के लिए है, ठीक है, यह ओनलाइन ही फॉर्म फिल अप होता है, तो सभी के लिए 150 रुपीज ही लगेगा, तो यह बहुत इंक्रीमेंट करके 150 120 रुपीज था, तो यह छोटा सा इंफॉर्मेशन था, जो मुझे लग रहा था, कि आप लोग को बता देना चाहिए, क्योंकि बहुत सा इंफॉर्मेशन को इस बात की जनकारी नहीं है, मुझे उमीद है कि आप लोग को इंफॉर्मेशन लिगी होगी, इसलिए वीडियो क थांगे वीडियो कि आप लोग को इंफॉर्मेशन लिए जाप लोग को इंफॉर्मेशन लिए।